हाय एवरीवन, कैसे आप लोग? तो आज से हम लोग शुभारंभ करते हैं और kinematics से कहानी स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। तो kinematics में बहुत सारी चीज़ें होती है, अलग-अलग डेफिनेशन और इस तरीके से चलना, बट मैं आपसे कहता हूँ कि एक ऐसे पॉइंट को पकड़ कर स्टार्ट करो जहाँ पे हर चीज़ समझ आने लग जाए, मतलब आपको एक कंट्रोल मिल जाए ओवर द कॉन्सेप्ट, ताकि आप बहुत तरीके से उसको अप्लाई कर पाए, कर पाओ और आपको एक फ्लो मिल जाए, ठीक है। तो वहाँ से कहानी प्रारंभ करते हैं। तो kinematics में हम लोग सबसे पहले ऐसा लिखते हैं कि वन डायमेंशनल मोशन पे जाते हैं, और अगर वन डी आपको अच्छे से आता है, मैं आपको दावे से कह रहा हूँ टू डी में कहीं से कोई परेशानी नहीं आएगी, कहीं से कोई परेशानी नहीं, ठीक है जी। तो आप सबसे पहले वन डायमेंशनल मोशन पे जाओ, और वन डी मोशन में भी इस लेक्चर में मैं सिर्फ यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन करवा रहा हूँ आपको। इस पे क्वेश्चंस करना है आपको, और उसके बाद फिर हम लोग वेरिएबल एक्सेलरेशन पे पहुंचेंगे। तो अभी आपको इसमें यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की कहानी पढ़नी है वन डायमेंशनल मोशन में, ठीक है जी। तो अब अगर जो बेसिक पॉइंट्स की बात करते हैं तो आप यहाँ से फटाफट समझ लो कि आप डिस्टेंस लिखना जानते हो, आप डिस्प्लेसमेंट लिखना जानते हो। मैं एक बार फटाफट लिख भी देता हूँ ये क्या है। डिस्प्लेसमेंट लिखना जानते हो तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट में जो बेसिक डिफरेंस है कि भाई डिस्टेंस के लिए हमें याद रखना होता है कि भाई ये एक्चुअल पाथ लेंथ है, this is actual path length, मतलब जिस भी पाथ पे पार्टिकल ट्रैवल कर रहा है उस पाथ का जो एक्चुअल लेंथ होगा ना वही क्या हो जाएगा, डिस्टेंस हो जाएगा। And what is displacement? It is the shortest distance, it is the shortest distance between initial and final position, initial and final position. बात समझ आ रही है? ये बिल्कुल नाइन्थ क्लास में आपने देखा हुआ है, बट इसका इस्तेमाल करना है तो हमारा फर्ज बनता है कि इसको लिख लिया जाए। लेकिन जब भी हम वन डायमेंशनल मोशन की बात कर रहे हैं तो इस बात का ख्याल रखना है कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों ऑलवेज इक्वल होगा अगर if there is no U turn. अगर हमारे पास यू टर्न पिक्चर में नहीं आता है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट ऑलवेज बराबर होगा। कैसे देख सकते हैं कि अगर मान लो टी जीरो पे ये कहानी है इनिशियल और ये टी फाइनल, बीच में there is no U turn, तो पहला केस आपने देखा कि अगर नो यू टर्न है, अगर नो यू टर्न है तो मतलब क्या हो गया, distance always equals to displacement हो जाएगा। यहाँ तक बातें बिल्कुल समझ आ रही है, कोई परेशान होने वाली बात नहीं है, बहुत बढ़िया। लेकिन if there is some U turn, if there is U turn, if U turn is there, then what will happen sir? Then distance would be greater than displacement. क्योंकि देखो पार्टिकल जैसे यहाँ तक पहुँचा और फिर इसने यहाँ से यू टर्न लिया, तो जैसे यू टर्न लिया, अब आप देखोगे ये मान लो ये फाइनल पोजीशन है, तो इनिशियल और फाइनल के बीच में जो डिस्टेंस है वो डिस्प्लेसमेंट कहलाएगा। लेकिन पक्के तौर पे आप कह सकते हैं कि भाई जो एक्चुअल पाथ है उसकी लेंथ डिस्प्लेसमेंट से ज्यादा है। तो if there is U turn, if U turn is available, then हम कह सकते हैं कि distance would be greater than displacement. ये क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट से ज्यादा होगा। यहाँ तक बातें समझ आ रही, कहीं से कोई परेशान होने वाली बात नहीं है। बहुत बढ़िया। अब आप देखो आगे बढ़ो और यहाँ से समझने की कोशिश करो। देखो आपने ये देख लिया कि भाई what is displacement, what is distance, ये बात समझ आ गई। वन डायमेंशनल मोशन में कब दोनों अलग हो जाएगा ये आपको पता लग गया। अब हम एक सिंपल ग्राफ खींचते हैं, यहीं से एक्सेलरेशन, वेलोसिटी, सब कुछ सारे न्यूमेरिकल्स किस तरह से हो सकते हैं वो सब देखते चले जाएँगे। तो देखो यहाँ पे यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन की बात कर रहे हैं, मतलब वेलोसिटी बढ़ रही होगी या घट रही होगी यूनिफॉर्म रेट से। अब इस बात को समझने के लिए हमें ये ध्यान देना चाहिए कि अगर मैं यहाँ पे v लिख दूँ विच इज वेलोसिटी और ये टाइम लिख दूँ, तो अगर मैंने ऐसा ग्राफ खींचा होता तो तुम तुरंत कहते भाई ये तो यूनिफॉर्म मोशन हो गया because velocity remains constant in this picture. अगर इस ग्राफ की बात करें तो दैट v remains constant, इसमें कोई पंगा ही नहीं है। लेकिन अगर मैं ऐसा खींच दूँ, जरा ध्यान से मेरी बात को समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि ग्राफ में एक बार यहाँ से आप थोड़े कंफर्टेबल होने शुरू हो गए तो काम बहुत आसान है, आगे का कहानी बहुत आसान होगी कि भाई अगर यहाँ से शुरू होता है तो दिस इज इनिशियल वेलोसिटी, क्योंकि ये टी जीरो वाला लाइन है, ये देखो ये टी जीरो वाला लाइन हो गया, मतलब ये इनिशियल वेलोसिटी हो गया। अब आप देखो मैंने क्यों यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन में ऐसा लिख दिया कि देखो इक्वल टाइम में इक्वल वेलोसिटी में चेंज आ रहा है। अब देखो ना, यहाँ से देखो, यहाँ से देखो कि भाई इक्वल टाइम में बराबर बराबर वो वेलोसिटी बदली है। देखो ये सभी बराबर बराबर टाइम इंटरवल है, तो ये चेंज इन वेलोसिटी सब में बराबर बराबर मिला है। मतलब हम कह सकते हैं कि यार अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो जो वेलोसिटी टाइम ग्राफ होगा उसका स्लोप कांस्टेंट रहेगा, और ये जो स्लोप है उस लाइन का जो स्लोप होगा वही एक्सेलरेशन बताएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो अब देखो टी जीरो पे यहाँ आ गए, तो किसी भी पॉइंट पे अगर हम बात करें कि भाई टाइम टी पे, तो टाइम टी पे आप यहाँ पहुँच गए, तो टाइम टी पे यही जो वेलोसिटी थी ये चेंज होकर के कहाँ पहुँच गए, यहाँ पहुँच रही थी, इसको हम फाइनल वेलोसिटी कह सकते हैं। तो देखो ये इनिशियल वेलोसिटी ये।
ये इनिशियल टाइम पे velocity u and final time पे वेलोसिटी v। तो यहाँ से अगर हम acceleration की बात करते हैं तो ये पक्के तौर पे v माइनस u बाई टी कहलाएगा। ये कैसे लिखा हमने? Rate of change of, what is acceleration? Rate of change of linear velocity with respect to time is the acceleration. तो यहाँ पे अगर rate of change of velocity की बात करें तो final velocity minus initial velocity upon time, क्योंकि यूनिफॉर्म acceleration है तो बिल्कुल वैलिड है ये। लेकिन अगर इसको थोड़ा ढंग से देखा जाए तो ये क्या बता रहा है, ये चेंज इन वेलोसिटी हो गया क्या, इसको हम v माइनस यू लिख सकते, और ये वो टाइम हो गया जिस टाइम की आप बात कर रहे हो। तो ये स्लोप ऑफ द लाइन हो गया, मतलब acceleration को हम टेन थीटा लिख सकते, which is slope of the VT line. मुझे लगता नहीं कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए। This is the slope of the VT line, बिल्कुल क्लियर है मामला। तो अगर आप यहाँ तक देख रहे हो, समझने की कोशिश कर रहे हो, तो मुझे नहीं लगता कि कोई परेशान होने वाली बात है कि भाई acceleration लिख दिया, फाइनल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी, सब कुछ बिल्कुल ठीक है सर। अब देखो, जब भी यहाँ पे देखेंगे तो टी जीरो पे जो वेलोसिटी दिख रही है यही इनिशियल वेलोसिटी है, टाइम टी पे जो दिखेगा वही फाइनल वेलोसिटी है नॉल। अब अगर हम लोग यूनिफॉर्म acceleration से मोशन हो रहा है और अगर हम यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट की बात करें, बिल्कुल जाहिर बात है, तो जब भी हम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे, देखो जब भी हम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो वो क्या होता था कि गिवन टाइम इंटरवल में कितना बॉडी ने अपनी पोजीशन को चेंज किया, मतलब कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ। मतलब इसको final position minus initial position लिख सकते हैं, इसको हम x final minus x initial लिखते तब भी कोई परेशानी नहीं है, बहुत बढ़िया। लेकिन अगर आप यहां से देखो तो यूनिफॉर्म मोशन अगर होता था तो तुम क्या लिखते थे, डिस्प्लेसमेंट को वेलोसिटी इंटू टाइम लिख देते थे क्या? देखो डिस्प्लेसमेंट को वेलोसिटी इंटू टाइम लिखते थे तब जब ए जीरो होता था, नाइन्थ क्लास में जब यूनिफॉर्म मोशन की बात होती थी तो displacement simply velocity into time होता था। देखो यहीं से हम लोग इस अप्रोच पे पढ़ेंगे ना कि जब वेरिएबल acceleration हो तो भी कोई परेशानी नहीं हो, हम धीमे धीमे इंटीग्रेशन को भी समझना शुरू कर लें। तो ये आप तब की बात कर रहे हैं जब आपके पास कोई acceleration नहीं होता था, तो सीधे तौर पे displacement equals to velocity into time. बड़ी अच्छी बात है। तो क्या यहाँ पे हम यही काम कर सकते हैं क्या? जरा देख लेते हैं सर। यहाँ तक बातें समझ आ रही, मुझे नहीं लगता कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए। बहुत बढ़िया। अब देखो इसी ग्राफ से कहानी शुरू करो, इसी ग्राफ से कहानी आप प्रारंभ करिए और फिर से वेलोसिटी टाइम ग्राफ खींच दीजिए। यूं चला गया जी ये ऐसा। अब ये इनिशियल वेलोसिटी गिवन है और ये रह गया तुम्हारा टाइम टी, जहां पे कि हमें डिस्प्लेसमेंट निकालना है, ये टाइम। अब जरा सोचिए कि भाई डिस्प्लेसमेंट क्या होता है, वेलोसिटी इनटू टाइम, ये तो बिल्कुल पता है आपको बात, इसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन हम we can not use this formula in this situation directly. Why? Because in this situation velocity is changing. अगर हम यहाँ पे देखें तो हमारा वेलोसिटी चेंज हो रहा है, तो हमारे पास ये तरीका नहीं है इसको डायरेक्ट लिखने का। तो हम क्या कर सकते हैं कि भाई देखिएगा, समझिएगा कि भाई वेलोसिटी ये फॉर्मूला क्यों नहीं लगा सकते, because velocity is variable in this situation. तो हमें क्या करना चाहिए कि हम स्मॉल टाइम पे अगर चले, किसी टाइम पे चले गए और वहाँ से स्मॉल टाइम इंटरवल अगर अज्यूम कर लिया, तो for that small time interval हम वेलोसिटी को कांस्टेंट अज्यूम कर सकते हैं क्या? कि हमने बहुत छोटा सा टाइम एक लिया, टाइम इंटरवल dt, हमने एक बहुत छोटा सा टाइम इंटरवल लिया dt और उस मोमेंट पे हमने v चेक किया तो वेलोसिटी हमें सपोज v दिख रही है। तो फॉर दिस स्मॉल इंटरवल आप इस v को यूनिफॉर्म कंसिडर कर सकते हो। तो जो इस छोटे से डिस्प्लेसमेंट, अ, टाइम इंटरवल में जो छोटा सा डिस्प्लेसमेंट होगा, it can be written as v into D T, कोई प्रॉब्लम ही नहीं। बट ये क्या है, ये हमारा फाइनल आंसर नहीं है, this is the displacement in this very small interval D T. But हमें जीरो टू टी अगर चाहिए तो हम इसको इंटीग्रेट करेंगे, और जब इंटीग्रेट करेंगे तो देखो ये पूरा एरिया हो जाएगा क्या, ये पूरा एरिया हो जाएगा। तो आपको क्या बात समझ आई कि भाई अब ये हमेशा याद रखना है कि whenever we have velocity time graph, whenever we have velocity time graph, तो एरिया, अब ये यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो कि नॉन यूनिफॉर्म हो, हर जगह वैलिड होगा, बट हम यहाँ भी पढ़ेंगे आगे भी पढ़ेंगे तो आपके एकदम दिल में बस जाएगा, तो कहीं से कोई परेशान होने वाला मामला नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि whenever we have velocity time graph, तो in case of velocity time graph area, area under VT curve will give us the displacement. ये बात बिल्कुल सही है। एरिया अंडर वीटी कर्व क्या देगा, डिस्प्लेसमेंट देगा। और यहाँ पे आपने समझ ही लिया था, इसके तुरंत ऊपर मैंने आपको बताया था कि स्लोप ऑफ द लाइन देखा था आपने, वो एक्सेलरेशन बता रहा था, वो मैंने ऊपर लिख दिया हुआ है, देखो। फिर भी मैं यहाँ पे लिखता हूँ कि एक तो ये चीजें याद रखनी है, दूसरा क्या होगा बेटा कि भाई स्लोप ऑफ द लाइन मतलब टेन थीटा, ये क्या बताएगा आपको, स्लोप ऑफ द लाइन, ये क्या बताएगा, ये दो चीजें आपके पास है, ठीक है। अब हम फिर से इस स्पेशल केस पे आते हैं और कुछ फॉर्मूले फटाफट फटाफट करके डेराइव कर लेते हैं जी, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं कि यहाँ तक कोई भी परेशान होने वाली बात है किसी के पास। अब देखो, अब अगर हम यहाँ से देखें, ये यही अरेंजमेंट है, ठीक है, और जो हमारा ग्राफ है वो कुछ इस तरह से दिया हुआ है। मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ कि इंटरेस्टिंग भी हो और आपको हर बात समझ आए, और इसके तुरंत बाद आपको हमेशा एक लेक्चर मिला करेगा जिसमें हम प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे होंगे। ठीक है, तो कहीं से कोई परेशान होने वाला मामला नहीं होगा। तो अब यहाँ से देखो बेटे कि भाई अगर हमारे पास ये वेलोसिटी टाइम ग्राफ है, ठीक है, और इनिशियल वेलोसिटी u गिवन है और हमारे पास कुछ भी पता नहीं है, a गिवन है, तो अगर हमें टी टाइम में, अगर हमें टी टाइम में डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो ये पूरा एरिया होगा, ये पूरा एरिया लिखना पड़ेगा। बहुत बढ़िया, तो अगर ये पूरा एरिया लिखना है हमें, देखो सर, तो कैसे लिखेंगे, कई तरीके हो सकते हैं, आपको जो सूट करता है उसके हिसाब से देखिए कि अच्छा ये पूरा एरिया चाहिए, तो देखो ये पार्ट, तो इस वाले पार्ट में तो देयर इज नो प्रॉब्लम, ये u है और ये t है। तो अगर मैं डिस्प्लेसमेंट की बात करता हूं तो ये तो u इंटू टी सीधे तौर पे हो जाएगा, ये u इंटू टी सीधे तौर पे हो जाएगा। अब हमारे पास क्वेश्चन में acceleration गिवन है, तो अगर acceleration गिवन है, it is slope of the line, तो a can be written as v minus u by t, कोई पंगा ही नहीं, क्योंकि मैंने आपको बताया भी कि ग्राफ में टेन थीटा क्या बताता है, acceleration बताता है। तो अगर मैंने यहाँ पे वेलोसिटी v एज्यूम कर ली, it is not given in the question, हमारे पास सिर्फ क्या पता था, u पता था, हमारे को क्या पता था, टाइम पता था, हमारे को क्या पता था, acceleration पता था, यहां से मैं डिस्प्लेसमेंट निकालना था, बट हमने v एज्यूम कर लिया एंड आपको पता है कि टेन थीटा ही क्या हो जाएगा, टेन थीटा ही जो स्लोप ऑफ द लाइन है वही acceleration होगा। तो देखो यहां से v क्या आ गया, u प्लस ए टी, याद रहेगा, बिल्कुल लिख सकते हैं। मुझे लगता नहीं कि इसमें कहीं भी किसी भी बच्चे को कोई भी प्रॉब्लम होगी। ठीक है, अब जैसा आपने ये लिख दिया तो अब यहां से देखोगे कि ये हमें पूरा एरिया चाहिए था, तो डिस्प्लेसमेंट में एक टर्म तो आपने लिख दिया, दूसरा ये वाला एरिया चाहिए तो इसका क्या होगा, हाफ इंटू बेस, बेस कितना हो गया सर, टी इंटू हाइट। तो हाइट की बात करेंगे तो ये है और ये अगर है, अब इस हाइट को हमें लिखना है तो हम कैसे लिख सकते हैं, जरा ध्यान से समझने की कोशिश करिए, क्योंकि हमारे पास ये तो दिया हुआ, तो अब ये सीधे सीधे v माइनस यू है क्या, इस हाइट को v माइनस यू लिख सकते हैं और यहां से v माइनस यू को ए टी लिखा जा सकता है। तो देखो ए टी हो गया, देखो s equals to U T plus half. तो जब भी हमारे पास यूनिफॉर्म acceleration है, जब भी हमारे पास यूनिफॉर्म acceleration है और अगर हमें डिस्प्लेसमेंट लिखना है तो हम ये लिख देंगे, अगर हमें डिस्प्लेसमेंट लिखना है तो हम ये इक्वेशन लिखेंगे वेयर s is the displacement, और अगर फाइनल वेलोसिटी लिखनी है तो ये लिखेंगे v is the final velocity, u is the initial velocity। ठीक है जी, यहां तक कोई भी दिक्कत होनी नहीं चाहिए। अब इन दोनों को एक साथ अगर लिख दोगे, इन दोनों इक्वेशन को एक साथ इस्तेमाल करके, ठीक है, t को एलिमिनेट कर लो, t को एलिमिनेट कर लो, तो तुम्हें क्या मिल जाएगा, v square equals to u square plus two A S. मतलब यहां से t की वैल्यू पुट निकाल करके इधर पुट कर दो तो आपको ये मिल जाएगा। तो ये तीन इंपॉर्टेंट इक्वेशंस हैं, इक्वेशन 1, इक्वेशन 2 एंड इक्वेशन 3।
इसमें कहीं से कोई परेशान होने वाला मामला नहीं है। अब यहाँ से कहानी शुरू होगी जो न्यूमेरिकल टाइप का होगा, तो कैसे किस तरह से हम अप्रोच करेंगे वो सारे पॉइंट्स मैं आपको समझा रहा हूँ, जरा ध्यान से देखते जाइएगा। तो मुझे लगता है यहाँ तक बातें समझ आ गई आपको, ठीक है। इसको हम्म ग्रेट। अब देखो, अगर हमने आपसे कह दिया एक सवाल कि भाई initial velocity is 20 I metre per second, I cap लिखने का मतलब पॉजिटिव एक्स एक्सिस पे है डायरेक्शन। अगर हम एक्सेलरेशन की बात कर रहे हैं, it is <clears throat> plus five I metre per second square, और आपसे टाइम दे दिया कि 4 सेकेंड, बड़े आराम से सब कुछ निकाल देंगे। मुझे नहीं लगता कि कोई भी परेशान होने वाला। आप इमीडिएटली वेलोसिटी निकाल सकते हैं, आप इमीडिएटली डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हैं, कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, किसी ग्राफ पे जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधे सीधे इक्वेशन यूज कर लोगे। तो v अगर लिखना है तो सीधे सीधे 20 प्लस एटी लिख दोगे तो फाइव इंटू फोर हो जाएगा। अगर हम डिस्प्लेसमेंट की बात करेंगे तो U T plus half A T का स्क्वायर कर लोगे तो कहीं से कोई दिक्कत नहीं है, acceleration इज 5 और टी स्क्वायर मतलब 4 स्क्वायर हो जाएगा, कोई पंगा नहीं, ये लिख दोगे सर। लेकिन यही काम अगर यही थोड़ा सा बदलाव के साथ आए तो कहानी अलग होगी सर। कहानी क्या अलग होगी कि मैं समझा रहा हूँ। अगर यहीं पे सवाल दे दिया जाए कि भाई initial velocity is 20 I metre per second and acceleration is minus ten I metre per second square and time is, आपको कह दिया 4 second, then find the displacement as well as distance. तो देखो पहले केस में ये जो था यही डिस्टेंस भी था, यही डिस्प्लेसमेंट भी था, यही डिस्टेंस भी होना था और इसी को डिस्प्लेसमेंट भी होना था। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी भी पॉजिटिव एक्स पे जी और एक्सेलरेशन भी पॉजिटिव एक्स पे, तो कहीं से यू टर्न का कोई चांस नहीं है। जब यू टर्न का कोई चांस नहीं है तो डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हो जाएगा। इन दिस सिचुएशन हम कह सकते हैं कि डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर हुआ क्योंकि कोई भी चांस नहीं था यू टर्न होने का, इसलिए दोनों बराबर हुआ। लेकिन यहाँ पे चांस है, क्यों है मैं समझा रहा हूँ। क्योंकि यहाँ पे देखो वेलोसिटी जो है पॉजिटिव एक्स पे, अगर वेलोसिटी की बात करें तो वो पॉजिटिव एक्स पे है और जो एक्सेलरेशन है वो नेगेटिव एक्स पे है। तो तुम ऐसा सोचो कि ऐसा भी तो हो सकता है कि वेलोसिटी डिक्रीज होती जाए होती जाए, जीरो हो जाए, फिर नेगेटिव में हो जाए। तो इसको आप ग्राफ से सीख लोगे तो कहानी बिल्कुल समझ आएगी। तब आप पहली बात ये समझ लो कि सर इतने लफड़े हैं, देन वो जो आपने फॉर्मूला डिराइव करके दिया वो क्या। तब आप याद रखना कि whenever you have motion on straight line, ये बिल्कुल करेक्ट फॉर्मूला है, always you can use it. लेकिन इस बात का ख्याल रखना कि एस इज ऑलवेज डिस्प्लेसमेंट।
S always displacement, इसमें कोई धोखाधड़ी नहीं होगी अगर वन डायमेंशनल मोशन है और कांस्टेंट एक्सेलरेशन है। अगर वन डायमेंशनल मोशन है और कांस्टेंट एक्सेलरेशन है तो इसमें कोई भी धोखाधड़ी नहीं होगी, इसकी गारंटी है। लेकिन if we need to find distance, you have to check the situation. आपको सिचुएशन चेक करना पड़ेगा कि अगर डिस्टेंस निकालना है तो हमें ये चेक करना पड़ेगा if there is U turn between given interval. We have to check this line, ठीक है, कि भाई क्या is there U turn between the given time interval. ये जैसे चेक कर लेंगे तो पता लगेगा, अगर नहीं है कोई पंगा नहीं है सर, फिर तो डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट बल्ले बल्ले, लेकिन अगर है तो काम खराब हो जाएगा। समझ आ रही है मेरी बात? तो इसलिए बेटर है कि ऐसे सारे क्वेश्चन को आप ग्राफिकल तरीके से अप्रोच करिए। ग्राफिकल तरीके से अप्रोच करने में फायदा काफी रहेगा। मेरी बात समझ रहे हैं? बहुत बढ़िया। तो अब अगर आप देखो तो हम इसको कैसे लिखेंगे, हम फटाफट ग्राफ खींच लेंगे जी। ये देखो, ये ऐसा हो गया। तो ग्राफ खींचने का मतलब ये हो गया कि भाई इनिशियल वेलोसिटी देखो कितना था, प्लस ट्वेंटी। इनिशियल वेलोसिटी कितना था, प्लस ट्वेंटी। देखो तो हमने ये ट्वेंटी लिख दिया जी, बड़े ध्यान से समझना, हमने ट्वेंटी लिख दिया, अ, मेरे ख्याल से अभी दिख नहीं रहा है, अभी दिख रहा होगा, ठीक है, प्लस ट्वेंटी लिख दिया। अब अगर आप देखो कि ये वेलोसिटी की बात कर रहे हैं हम लोग, और इनिशियल टाइम पे टी जीरो पे ये ट्वेंटी था, बट अगर हम एक्सेलरेशन की बात करें तो ये क्लियरली माइनस टेन मेंशन किया हुआ था, ten I metre per second square. मतलब ए का डायरेक्शन नेगेटिव की तरफ होना चाहिए, नेगेटिव एक्स की तरफ होना चाहिए। मतलब स्लोप ऑफ द लाइन, जो स्लोप है वो भी नेगेटिव होना चाहिए, ये बिल्कुल ख्याल रखिएगा स्लोप को। और कभी भी ऐसा मत रटिएगा कि स्लोप है तो रिटार्डेशन हो गया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। मैं भी समझा रहा हूं, अभी सब कुछ समझ आएगा। वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड अगर डिक्रीज हो रहा है तभी हम उसको रिटार्डेशन बोलेंगे, नेगेटिव डायरेक्शन में एक्सेलरेशन उसको रिटार्डेशन नहीं बोल देंगे, इस बात का बिल्कुल ख्याल रखिएगा। तो माइनस टेन होने का मतलब सिर्फ इतनी सी बात है कि ये नेगेटिव डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है। यस, शुरुआत में ये रिटार्डेशन का रोल प्ले करेगा, बट आफ्टर सम टाइम अब देखेंगे it will play the role of positive, मतलब सिंपल एक्सेलरेशन। ठीक है, तो अब आप देखो स्लोप नेगेटिव होना है, मतलब जो आप लाइन ऊपर खींच रहे थे ऐसा वेलोसिटी टाइम ग्राफ में, अब उल्टा खींचना होगा, उल्टा खींचना होगा। अब देखो ये जो कट कर रहा है ना सर, ये जो कट किया, जो मैंने कहा ना यहाँ पे, जो ये यू टर्न, तो मैंने थोड़ा यू, थोड़ा वाई ओ यू लिख दिया, इसको यू होना चाहिए, यू, ये यू टर्न चेक करना है। तो हमेशा याद रखिएगा At U turn, at U turn velocity must be equal to zero, क्योंकि यहाँ पे कोई भी इंपल्स वाला मामला नहीं कि ऑल ऑफ द बॉल आया और बैट से मारकर एक सेकंड में, अ, उसको वापस कर दिया। नो, अगर एक बॉडी मूव कर रहा है एक नॉर्मल एक्सेलरेशन के साथ या रिटार्डेशन के साथ जो भी हो, तो पहले वो स्लो डाउन होकर के रेस्ट पे आएगा, then that body will begin moving in the opposite direction. मेरी बात समझ रहे? पहले वो रुकेगा। जैसे तुम सोचो ना, अगर एक बॉल को ऊपर फेंक दो, एक बॉल को अगर आपने अपर डायरेक्शन में ऊपर फेंक दिया तो पहले वो टॉप पे जाके रेस्ट पे आता है, फिर वो वापस चलता है। जरा सोचो क्या हुआ, जैसे आपने एक बॉल को फेंका तो टॉप पोजीशन पे जाकर के वो स्टेशनरी हुआ, एक मोमेंट के लिए स्टैटिक हुआ, देन वापस चला। एक्सेलरेशन पहले भी जी था, अब भी जी है, पर first half of the motion क्या था, वो जो तुम्हारा, अ, जो जी था वो रिटार्डेशन का रोल प्ले कर रहा था, लेकिन वो डाउनवर्ड मोशन वो वेलोसिटी बढ़ाने लग गया। तो मतलब यू टर्न पे वी जीरो होना है, तो वो हमें चेक करना है कि वो कब होगा। तो अब देखो, जैसा कि यहाँ पे रिटार्डेशन दिया हुआ है माइनस टेन, तो स्लोप ऐसा होना चाहिए। तो अगर यहाँ पे स्लोप की वैल्यू टेन है तो मतलब ये पक्के तौर पे टू आना चाहिए, ऐसा लिखने में कोई दिक्कत नहीं है। कैसे लिखा, मैथमेटिकली अगर लिखना चाहते हैं हम सब कुछ, अ, कैलकुलेट करके लिखे, तो अगर मैंने इसको टी लिख दिया बेटा और ये ट्वेंटी है, तो अब सिर्फ मैग्नीट्यूड मैग्नीट्यूड की बात करें तो twenty upon T must be equal to ten, क्योंकि ऑलरेडी हमने उल्टा किया तो माइनस तो होगा ही होगा। मतलब इससे साफ पता लग गया कि ये जो टाइम है ये टू होना चाहिए, और ये well between the given interval, क्योंकि टाइम इंटरवल जीरो टू फोर है और ये टू बीच में ही आ रहा है, मतलब यू टर्न हो गया। यू टर्न हो गया मतलब डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट अलग-अलग आ जाएगा। तो अब अगर इस सवाल को देखें और आप सीधे उस फॉर्मूले का इस्तेमाल करें, सीधे अगर उस फॉर्मूले का इस्तेमाल करें तो आप कहेंगे sir S equals to U T plus half A T square, और आप बिल्कुल सही आंसर मिलेगा आपको, लेकिन वो डिस्प्लेसमेंट मिलेगा, लेकिन वो क्या होगा, डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। तो अगर हम इनिशियल वेलोसिटी की बात करें, it was twenty into time interval four के बने plus half acceleration is minus ten into four square. अगर आप देखोगे तो फोर्टी, ट्वेंटी इंटू फोर एटी, और यहाँ पे सिक्सटी एटी, एटी एटी गया, जीरो हो गया सर। मतलब पार्टिकल जहाँ से चला था वहीं पहुँच गया। हाउ इज इट पॉसिबल? बिल्कुल पॉसिबल है, क्योंकि वो ऐसा चलना शुरू हुआ था, गया, एक टर्निंग पॉइंट आया दो सेकंड पे, फिर वो वापस चला, और ऐसा बिल्कुल पॉसिबल है कि जहाँ से चलना शुरू हुआ फोर्थ सेकंड के एंड पे वो वहीं पहुँच जाए। अब वो देखो कैसे पहुंचेगा, तो हम लोग यहाँ से देख ले, तो देखो ये आ गया। अगर हम फोर्थ सेकंड की बात करें तो टू और ये फोर्थ सेकंड यहाँ लिखे तो फिर से स्लोप तो उतना ही होना चाहिए, क्योंकि एक्सेलरेशन का मैग्नीट्यूड कभी नहीं बदला है, एक्सेलरेशन का डायरेक्शन कभी नहीं बदला है, तो ये बिल्कुल ऐसा ही जाएगा जी। अगर ये ऐसा ही जाएगा तो ये देखो यहाँ तक हो गया। तो अगर ये ऐसा ही जाएगा तो मतलब जो प्लस ट्वेंटी था वो यहाँ पे माइनस ट्वेंटी दिखेगा।
माइनस ट्वेंटी देखिएगा, मुझे लगता नहीं कि कोई भी दिक्कत होनी चाहिए किसी भी बच्चे को। अब आप देखो क्यों ऐसा आया, पता लग गया। तो देखो यहाँ से जीरो टू टू तक देखोगे तो जो माइनस टेन था वो रिटार्डेशन का रोल प्ले कर रहा था, वेलोसिटी डिक्रीज हो रहा था। लेकिन टू टू फोर के बीच में वही वेलोसिटी को इंक्रीज करा रहा है नेगेटिव डायरेक्शन में। तो यहाँ पे नेगेटिव से सिर्फ इतना मतलब होता है कि ये डायरेक्शन बताता है कि पॉजिटिव एक्स पे कि नेगेटिव एक्स पे, पॉजिटिव वाई की नेगेटिव वाई पे, इससे ऊपर कुछ भी नहीं। मेरी बात समझ आ गई? अब देखो एक्सिस के ऊपर जब भी लिखते हैं तो ये पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट आएगा, बहुत ऑब्वियस है क्योंकि ये पॉजिटिव वेलोसिटी की वजह से गेन किया हुआ डिस्प्लेसमेंट है, तो पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट। और अगर हम इसके नीचे देखेंगे तो ये ऑलवेज क्या होगा, नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट। इसके साथ में तुरंत एक प्रॉब्लम का भी एक, अ, लेक्चर मिलेगा जिसमें बहुत सारी क्लैरिटी दिख जाएगी आपको। देखो ये नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट, ठीक है, एक पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और ये क्या हो गया, नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट। तो हमेशा याद रखिएगा एक्सिस के ऊपर, क्योंकि वो पॉजिटिव वेलोसिटी की वजह से डिस्प्लेसमेंट मिला इसलिए पॉजिटिव डिस्प्लेसमेंट और ये negative. As far as distance is concern क्या करेंगे हम लोग, तो देखो ऐसे चलते हुए जितना डिस्टेंस आया, ऐसे चलते हुए भी वो ऐड ही करना पड़ेगा, कभी नेगेटिव तो हो नहीं सकता। तो डिस्टेंस के लिए ऊपर और नीचे दोनों, तो यहाँ पे भी पॉजिटिव डिस्टेंस होगा, नेगेटिव का सेंस ही नहीं बनता है, ठीक है जी। तो यहाँ पे भी डिस्टेंस ही बना। बात समझ आ गई। तो ऊपर का एरिया ए वन निकालो, नीचे का एरिया ए टू निकालो। अब आप देखो अगर तुम डिस्प्लेसमेंट निकालना चाहते हो तो तरीका क्या होगा, अगर तुम डिस्प्लेसमेंट निकालना चाहते हो तो तरीका क्या होगा, सीधा ए वन माइनस ए। लेकिन यहीं पे अगर हमें डिस्टेंस चाहिए तो क्या करेंगे, A one plus A two, A one plus, ऐसा इसलिए लिखा, अब यहां से कंफ्यूज मत हो जाइएगा, हमने ये सीधा सीधा मैग्नीट्यूड, तो मैं इसको ऐसा करता हूं ताकि आपको कोई परेशानी ना रहे, क्योंकि कई बार नेगेटिव लिख लेते हैं तो इसमें कोई पंगा ही नहीं होगा। तो दोनों को क्या करना है, हमें ऐड करना है। यहाँ पे क्या करना है, डिस्प्लेसमेंट में सब्ट्रैक्ट करना है, क्योंकि नीचे हमें नेगेटिव डिस्प्लेसमेंट मिल रहा होगा। अब आप देखो ये बड़े आराम से कर सकते हैं, one upon two base, base कितना मिला टू इंटू हाइट, हाइट कितनी थी ट्वेंटी, लिख सकते हैं। अब अगर आप यहाँ पे देखोगे तो यहाँ पे कितना आएगा, माइनस वन बाई टू, इतना ही हो जाएगा। तो देखो डिस्प्लेसमेंट क्यों जीरो आ गया पता चला, डिस्प्लेसमेंट जीरो क्यों आ गया पता चला। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट कि अगर ये एग्जाम में क्वेश्चन आता और डिस्टेंस पूछा जाता तो हम ऐसे लिखते और बड़े आराम से आंसर तक पहुंचते। बट अगर हमें डिस्टेंस निकालना होता तो डिस्टेंस में हम सीधे तौर पे कह सकते ओहो दिस प्लस दिस, कोई पंगा ही नहीं है, तो one upon two into base into height into two सीधा कर लेते क्योंकि दोनों बराबर ही आ रहा है, तो कितना आता एक बार चेक कर लीजिएगा आप, ठीक है। तो मुझे लगता नहीं कि कोई भी परेशान होने वाली चीज़ थी। कैसे था, तो देखो इनिशियल वेलोसिटी 20, ये कैसे कैसे लिखा, क्यों लिखा, तो ग्राफ का आप हमेशा ख्याल रखिएगा और वन डायमेंशनल मोशन में हमेशा याद रखिएगा कि डिस्टेंस डिस्प्लेसमेंट अलग तभी होगा if there is U turn, ठीक है। अब एक क्वेश्चन बड़ा अच्छा सा पूछा गया था, देखो एक क्वेश्चन पूछा गया था, अ, कि भाई एक हाइट से, JEE में ही पूछा था, आप देखोगे एग्जैक्टली मेरे को स्टेटमेंट याद नहीं है, हाँ कुछ ऐसा था कि particle is projected from the top of a building of height h, okay, and the time taken by the particle to reach the ground is n times of time taken by the particle to reach the topmost height. Then कुछ रिलेशन निकालना था। उसमें बस मेरा ये कहना है कि भाई आइडिया क्या था कि जब भी ऐसा निकलना हो कि अगर हमने यू से फेंक दिया और जी डाउनवर्ड्स लग रहा है, जी डाउनवर्ड्स लग रहा है, अब उस पॉइंट पे भी आएंगे कैसे रिटार्डेशन कैसे एक्सेलरेशन, ठीक है। तो अगर आपसे मैं ये पूछ लूं कि जमीन पे पहुंचने का टाइम कितना हो जाएगा भैया जी, ये बता दो। Find the time taken by the particle to reach the ground. बहुत लोग कहेंगे first I need to find this time t1 and then will calculate this time t2 and finally will add them t1 plus t2, t2 और वहां से आपको टोटल टाइम मिल जाएगा। बट वो टाइम भी ले लेगा, एग्जाम में आपके पास टाइम कम होता है। तो अब मैं कहता हूं कि मैं आपसे सिर्फ ये कहता हूं चेक करो, वन डी मोशन है, तुम कहोगे हाँ जी है। क्या कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, तुम कहोगे हाँ जी है, because, uh, ji is there जो कि कांस्टेंट है। तो जब अगर ये दोनों चीजें हैं तो तुम इसका इस्तेमाल धूमधाम से कर सकते हो। बस आपको ख्याल क्या रखना है, बस आपको ख्याल क्या रखना है बेटे जी, डायरेक्शन। सभी वेक्टर क्वांटिटी है, तो डिस्प्लेसमेंट ऑलवेज जो होता है, डिस्प्लेसमेंट वो shortest distance between initial and final position होता है, और जो डायरेक्शन लिखते हैं, डायरेक्शन वो ऑलवेज इनिशियल टू फाइनल की तरफ होता है। तो ये इनिशियल है, ये फाइनल है, ये। तो अगर मैं यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट देखूं, पार्टिकल यहाँ से चलना शुरू हुआ और यहाँ पहुंचा, तो मैं क्यों ना माइनस एच लिख दूं बेटा। अगर हमने अपवर्ड को पॉजिटिव लिया तो डाउनवर्ड डायरेक्शन नेगेटिव हो जाएगा। और डिस्प्लेसमेंट कहां से कहां तक होता है, इनिशियल टू फाइनल, बीच में कहां गए कोई लेना देना नहीं है, बीच में आप कैसे किधर गए हो कोई फर्क नहीं पड़ता। मेरी बात समझ आ रही है, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो इसलिए कहते हैं ना, JEE की तैयारी भी डिस्प्लेसमेंट है, बीच में कहाँ भटके कैसे गए कोई फर्क नहीं पड़ता, है ना। तो शुरुआत और अंत सही कर लेना जरूरी है। अब अगर आप देखेंगे तो minus h it should be equal to initial velocity, वो पॉजिटिव लिया हमने, टाइम टी लिख दिया जो कैलकुलेट करना था। अब एक्सेलरेशन डाउनवर्ड है तो उसको जी नेगेटिव लिखना पड़ेगा। बस सिर्फ एक इक्वेशन लिख के हम रिजल्ट तक पहुंच गए क्या?
सिर्फ एक इक्वेशन लिख करके हम रिजल्ट तक पहुँच गए, बिल्कुल पहुँच गए। सिर्फ एक इक्वेशन लिखा और हम रिजल्ट तक पहुँच गए, ठीक है, क्योंकि सिर्फ एक ही अननोन है, दैट इज टी। तो इस बात का ख्याल रखिएगा कि सिर्फ माइनस साइन लिखने से कोई रिटार्डेशन नहीं हो जाता। मेरी बात समझ रहे हैं, कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए इसमें, ठीक है। मतलब लिख दे, कोई नंबर वन लिख देने से नंबर वन थोड़े ना हो जाए, नहीं। तो अब अगर आप यहाँ पे देखोगे, तो अगर आप यहाँ पे लिखोगे तो ये पॉइंट, अगर उस, अ, एक्सेलरेशन की बात करते हैं हम लोग, फर्स्ट हाफ के लिए वो वेलोसिटी को डिक्रीज कर रहा था, तो that acceleration was playing the role of retardation for first half of the motion, but for second half it is responsible for the increment in velocity. So retardation तो कह ही नहीं सकते। तो माइनस सिर्फ एक चीज, अ, पक्का कर रहा है, माइनस कहीं पे भी लिख रहे हो तो सिर्फ वो एक चीज पक्का करके दे रहा है कि भाई डायरेक्शन नेगेटिव है, जो डायरेक्शन है वो क्या है, नेगेटिव है। तो देखो किस तरह से हमने यहाँ पे इसको लिखा, ये बात समझ आ रही है। तो कहीं पे भी हमारे पास अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन है तो किस तरह से ग्राफ खींच रहा है ये समझ आ गया, किस तरह से इक्वेशंस लिखना है ये बात समझ आ गई, कहीं से कोई दिक्कत होनी नहीं चाहिए। तो देखो वेलोसिटी टाइम ग्राफ कैसे लिख दिया ये पता लग गया। अब इस पे बेस्ड क्वेश्चंस करना है आपको। फिर नेक्स्ट लेक्चर में कांस्टेंट एक्सेलरेशन और वहाँ पे डिस्प्लेसमेंट टाइम पे चलेंगे हम लोग। हम लोग क्या करेंगे, डिस्प्लेसमेंट टाइम नेक्स्ट क्लास में हम लोग क्या, नेक्स्ट लेक्चर में क्या करेंगे, displacement time and acceleration time and velocity acceleration, जो सभी इंपॉर्टेंट हो जाता है, कहीं ना कहीं से ये, अ, पूछ लिया जाता है जी, ठीक है। तो एक और, अ, इसमें लेक्चर लगा के तब हम लोग नॉन यूनिफॉर्म पे जाएँगे। बट अभी जो अगला अभी लेक्चर आपको मिलेगा वो इन्हीं कॉन्सेप्ट्स पे बेस्ड, इन्हीं कॉन्सेप्ट्स पे बेस्ड जो है क्वेश्चंस मिलेंगे आपको, अच्छे वाले सवाल, जिससे कि आपको, अ, मतलब समझ आएगा कि भी चीज़ें एकदम से, अ, बेहतर होती चली जाएँगी। इवन कि जैसे हम एक्सेलरेशन को अच्छा एवरेज वेलोसिटी कैसे लिख सकते हैं, वो सब क्वेश्चन के थ्रू हम समझते चले जाएँगे। तो मुझे उम्मीद है कि मैं आपको कुछ, अ, सिखाने में कामयाब रहा हूँ यहाँ तक। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कि छोटे-छोटे पार्ट में हम लोग चीज़ों को समझते जाएँगे, करते चले जाएँगे, ठीक है। और ये जैसे वीडियो मिलता है इसके दो तीन घंटे के अंदर ही फिर मैं वो डिस्प्लेसमेंट, सॉरी, अ, प्रॉब्लम वाला भी डाल दूँगा लेक्चर, ठीक है जी। चलिए, और अगर, अ, चले बने हो सके तो सब्सक्राइब, शेयर, लाइक जो कर सकते हैं, है ना, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं।